7 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक में एथलेटिक्स में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रचने वाले Neeraj Chopra का जन्म 24 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को हरियाणा में पानीपत के पास खंडरा गांव के किसान परिवार में हुआ था। उन्होंने चंडीगढ़ के दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज से स्नातक की उपाधि प्राप्त की। उनकी मां सरोज देवी एक गृहिणी हैं और पिता सतीश कुमार एक किसान हैं। चूंकि उनका वजन अधिक था, इसलिए उनके परिवार ने चोपड़ा को हमेशा खेल में शामिल होने के लिए मनाया। बाद में उन्होंने भाला फेंक में अपनी किस्मत आजमाने का फैसला किया और पानीपत के शिवाजी स्टेडियम में प्रशिक्षण शुरू किया। 2012 के अंत तक Neeraj Chopra अंडर 16 राष्ट्रीय चैंपियन बन गए। 2014 में उन्होंने बैंकॉक में यूथ ओलंपिक क्वालिफिकेशन में पहला अंतर्राष्ट्रीय पदक रजत जीता। 2015 में उन्होंने चेन्नई में अंतर्राज्य कार्यक्रम के दौरान सतहत्तर दशमलव तीन तीन मीटर के थ्रो के साथ राष्ट्रीय सीनियर चैंपियनशिप में अपना पहला पदक प्राप्त किया। कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंटों में उनके प्रदर्शन से प्रभावित होकर भारतीय सेना ने उन्हें 2017 में जूनियर कमीशन अधिकारी बनाने का फैसला किया। उन्हें नायब सूबेदार के पद के साथ राजपूताना राइफल्स में जूनियर कमीशन अधिकारी के रूप में सीधी नियुक्ति की पेशकश की गई थी। 2018 में उन्होंने छियासी दशमलव चार सात मीटर के सीजन सर्वश्रेष्ठ प्रयास के साथ राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता और उसी वर्ष दोहा में डायमंड लीग में अपना व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ सतासी दशमलव चार तीन मीटर फेंका। 27 अगस्त को neeraj ने एशियाई खेलों में अठासी दशमलव शून्य छह मीटर की थ्रो के साथ स्वर्ण पदक जीता। एथलीट कोहनी की चोट के कारण 2019 में आठ महीने के लिए एक्शन से बाहर था। 7 अगस्त 2021 को Neeraj Chopra भारत के पहले ट्रैक एंड फील्ड ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता के रूप में उभरे। उन्होंने टोक्यो ओलंपिक खेलों में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने के अपने दूसरे प्रयास में सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर का अपना सर्वश्रेष्ठ थ्रो दिया। वह अब अभिनव बिंद्रा के बाद व्यक्तिगत स्पर्धाओं में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय हैं। वह एशियाई लीग में सतासी दशमलव आठ छह मीटर के थ्रो के साथ टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई हुए थे। उन्होंने अपने चौथे प्रयास में पचासी मीटर के ओलंपिक क्वालिफिकेशन मार्क को पार किया और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में शीर्ष स्थान हासिल किया। Neeraj Chopra हालांकि अपने 2020 टोक्यो ओलंपिक स्वर्ण पदक का बचाव करने में असमर्थ रहे, फिर भी पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में रजत पदक जीतकर अपने लिए पोडियम फिनिश और भारत के लिए पदक नंबर पाँच सुरक्षित करने में सफल रहे। उन्होंने पुरस्कार भी जीते हैं, जैसे 2018 में Neeraj Chopra को खेल में उत्कृष्टता के लिए 2020 में अर्जुन पुरस्कार और विशिष्ट सेवा पदक वीएसएम से सम्मानित किया गया था।